हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें Study IQ IAS हिंदी नमस्कार Quick News प्रोग्राम में आपका स्वागत है टॉपिक है इस्राइल की कबजे की अवैस्था पर प्रस्ताव पास फिलिस्तिनी एक शत्रों में इसराइल की कबजे की अवैस्था और उससे संबंधित चार प्रस्ताव संखतराश्ट महासभा में रखे गए इसमें से एक प्रस्ताव इसराइल के अवेथ कबजे पर अंतरास्टिय नियायले यानि आई सीजे की तत्काल सलाह लेने से संबंधित हैं। इन प्रस्तावों के पक्ष में 98 वोट और विपक्ष में 17 वोट पड़े जबकि 52 देशों ने मतदान से परहिज किया। चार में से दो प्रस्ताव फिलिस्तिनी शरनार्थियों के लिए संयुक्तराष्ट राहत और कारे एजनसी UNRWA के जनादेश का विस्तार करने और फिलिस्तिनी शरनार्थियों को सहायता प्रदान करने को संदरवित करता है। बाकि दो फिलिस्तिनी शवनार्थियों की सम्पत्ती और उनके राजस्वसे संबंधित हैं यह प्रस्ताव इसराल की लंबे समय तक कबज़े के रूप में संद्रफित करता है प्रस्ताव में कहा गया है कि फिलिस्तीनियों के आत्म निर्ने के अधिकार का उलंगन हो रहा है फिलिस्तीन के विदेश मंत्री ने इन प्रस्तावों को एक कूटनीतिक और कानूनी सफलता के रूप में वर्नित किया इस्राइल के राजदूत ने सेंक्तराष्ट में कहा कि ICJ में शामिल होने से दोनों देशों के बीच सुलह की संभावना समाप्त हो जाएगी आपको बता दें कि 1967 में 6 दीवसी एद के बाद इस्राइल ने विस्ट बैंक, गाजा पट्टी और पुर्वी यरुशलम पर कबजा कर लिया था फिरिस्तिन 1967 में इस्राइल के कबजे के वाले क्छित्रों में 133 फिलिस्तिनी राज्य स्थापित करना जाता है अंतराइस्ट्री ने आयले सेंक्तराइस्ट यानि इविन का प्रमुख नियाईक अंग है यह जून 1945 में सेंक्तराइस्ट के चार्टर द्वारा स्थापित किया गया था और अप्रेल 1946 में काम करना शुरू किया आयसी जे 15 निया अधिशों से मिलकर बना है जिन्हें सेंक्तराइस्ट महासभा और सुरक्चिसा प्रिसत द्वारा 9 साल के कारेकाल के रिए चुना जाता है